हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं आपका दोस्त और आज से मैं एडवांस वीबी की सीरीज लेकर के आया हूं। तो आज का टॉपिक या आप प्रोजेक्ट कह सकते हैं कि how to create file from sheet, यानी कि आप देख रहे हो कि यहाँ पे बहुत सारी शीट है, ऑस्ट्रेलिया की है, कनाडा की है, स्वीडन की है, इंडिया की है, ठीक है। और यहाँ पे आप ये भी देख रहे होगे यहाँ पे, अ, फॉर्मूलाज है, किसी में फॉर्मूलाज हैं, किसी में फॉर्मूलाज नहीं है। तो ये सारी चीज़ें कॉप-, अ, कॉपी होनी चाहिए, यानी कि ये पूरी शीट। तो अभी हम क्या करेंगे, जैसे लाइक ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, स्वीडन और इंडिया की एक सेपरेट फाइल बन जाए विद शीट का डेटा, जो भी जैसा भी डेटा है वो सेपरेटली आ जाए, जैसा है वैसे ही है, हमें इसमें कोई भी चेंजेस की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो कहाँ क्या करेंगे, विजुअल बेसिक पे जाएंगे, उससे पहले developer tab, then visual basic, और इसको मैक्सिमाइज कर लेंगे, एक मॉड्यूल इंसर्ट कर लेंगे, ठीक है, इंसर्ट मॉड्यूल, ठीक है। अब कुछ वेरिएबल्स डिफाइन करें, क्रिएट फाइल, ओके। तो हम क्या करेंगे, कुछ वेरिएबल्स ले लेते हैं, लाइक अब मुझे फोल्डर भी तो देना है, फोल्डर का नाम फोल्डर एज अ स्ट्रिंग होगा, नंबर भी हो सकता है, स्ट्रिंग भी हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, स्ट्रिंग देते हैं, ठीक है। अब ये तो फोल्डर का काम हो गया, फोल्डर बनेगा, dim W B as a workbook, ठीक है। अब हमें एक और वेरिएबल ले लेते हैं, dim W S as a worksheet, ठीक है, क्योंकि वर्कशीट पे चलेगा ना हमारा लूप। अब क्या करेंगे, एक फोल्डर बनाएंगे, फोल्डर कुछ भी हो सकता है, लाइक आप फोल्डर चाहते हो ऑल डेटा करके, ये फोल्डर का कोई भी नाम, लेट सपोज दैट, मैं जैसे मैं अपना चैनल का नाम लेता हूँ Level Up Excel Skill, ठीक है, ये हो गया। अब मेरा इस नाम का फोल्डर बनेगा। अब उसके बाद क्या करना है, फोल्डर बनेगा कैसे, हमें कुछ तो ऐसा डालना पड़ेगा जो, अ, फोल्डर बनाए। तो फोल्डर बनाने के लिए कौन सा कोड होता है, मेक डायरेक्टरी, तो उसको क्या कहते हैं, एम के डी आई आर, ठीक है। अब यहाँ पे पाथ पूछ रहा है, पाथ हम कुछ भी डाल सकते हैं जहां पे हमें फोल्डर क्रिएट करना है एंड then data डालना है। लेट सपोज करो अभी मुझे क्या करना है, जहां पे मेरा ये मैक्रो की फाइल होगी वहीं पे एक फोल्डर क्रिएट हो जाए, तो मैं क्या करूंगा, दिस वर्कबुक डॉट पाथ, ठीक है। फिर क्या करेंगे, एंड, यानी कि हमें क्यों एंड कर रहा हूं, जब हमें ये यानी बैकवर्ड स्लैश डालना होगा, क्योंकि दिस वर्कबुक डॉट पाथ तो हो जाएगा, उसके बाद उसके बाद हमें कौन सा फोल्डर बनाना है, हमें फोल्डर नेम वाला फोल्डर बनाना है, ठीक है। यहाँ पे एंड डालना हम भूल गए, एंड करते हैं। अब चेक करके देखते हैं कि ये फोल्डर बना कि नहीं बना, ठीक है। एफ एट करेंगे, रन करेंगे, ठीक है।
यहाँ देखो फोल्डर का नाम क्या आ रहा है, Level Up Excel Skill. अब देखते हैं मेक डायरेक्टरी, तो मेरे इस फोल्डर पे एक Level Up Excel Skill का फोल्डर बन गया, तो सेम पाथ पे बन गया। अब मैं यहाँ पे ये बैकवर्ड स्लैश नहीं देता तो ये क्या करता, तो एरर थ्रो करता। देखो यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, एक स्लैश आ रहा है, ठीक है। अब हम फोल्डर के अंदर जाएंगे तो उसके लिए क्या, देखो यहाँ पे आप जब चेक करोगे तो यहाँ देखो एक स्लैश ऑलरेडी आ गया, यही मैंने ऐड करा उसके अंदर, ठीक है। बैक जाएंगे, अब इसको डिलीट कर देंगे। अब आप यहाँ पे मैनुअल डिलीट कर रहे हो, ठीक है, तो आप वैसे भी डिलीट कर सकते हो। उससे पहले क्या करो, क्या करो, रिमूव डायरेक्टरी के एक होता है same this workbook dot path, यदि इसका नाम folder name level up Excel skill हो तो then delete करते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम क्या करेंगे, अब आगे हमें कुछ नहीं करना, एक लूप चलाना है। देखोगे तो बहुत ही इजी है, लाइक फॉर ईच, ठीक है, डब्ल्यू एस यानी कि जो हमारी वर्कशीट है, इन क्या होना चाहिए, this workbook, this workbook dot worksheets, ठीक है। नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद कुछ नहीं करना, डब्ल्यू एस डॉट कॉपी करेंगे, ठीक है, या हम और यहाँ पे सेट भी कर सकते हैं। लेट सपोज करो सेट डब्ल्यू पी भी नहीं करते, मैं क्या करता हूँ, एक्टिव जो हमारी एक्टिव वर्कबुक है, active workbook dot save as, save as path कौन सा होगा, दिस वर्कबुक डॉट पाथ होगा, ठीक है, एंड पाथ सेपरेटर लगाएंगे ये, ठीक है, इसको डबल कोट्स में डालेंगे। उसके बाद यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि जब मैं यहाँ पे आऊँगा एक फोल्डर क्रिएट होगा, फिर यहाँ पे एक स्लैश आएगा, ठीक है, तो एक स्लैश ऐड कर रहा हूँ। उसके बाद किसका नाम आएगा, उसके बाद इस फोल्डर का नाम आएगा, ठीक है, फोल्डर, फिर उसके यानी कि उस फोल्ड जब फोल्डर बन जाएगा तो फोल्डर के अंदर के लिए भी जाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्लैश ऐड करना पड़ेगा, बैकवर्ड स्लैश, ठीक है। अब क्या होगा, अब आएगा किसका नाम, यानी कि डब्ल्यू एस डॉट नेम, जो हमारा वर्कबुक, जो हमारा शीट का नाम है, ठीक है। यहाँ पे एंड कर देते हैं। अब जो शीट नेम तो बन गया, जैसे फाइल का होता है, फाइल फॉर्मेट किस टाइप का फॉर्मेट हो सकता है, वो लाइक एक्सेल एस एस भी हो सकता है, एक्सेल एस एम हो सकता है, ठीक है। लेट सपोज करो मैंने दे दिया यहाँ पे डॉट एक्सेल एस एक्स, ठीक है, ये एक फाइल का एक्सटेंशन होता है, ठीक है, ये हो गया। अब मैं क्या करूंगा, एक application dot display alert equal to false, ठीक है, W S dot यहाँ पे क्या होगा, एक्टिव वर्कबुक डॉट क्लोज, ठीक है, application dot display alert equal to true. अब आप ये कहो, कहोगे ये मैंने एप्लीकेशन एक अलग से मैंने ऐड क्यों कर दी, ये मैंने इसलिए ऐड करा, जब हम वर्कबुक क्लोज करते हैं एक पॉपअप आता है और उसमें लिखा होता है सेव करना है या नहीं सेव करना, यस नो कैंसिल, तो सेम यही है, तो ये वो पॉपअप नहीं दिखाएगा और इज बहुत जल्दी रन करेगा, नहीं तो आपको बार बार पॉपअप करके यस ओके करना पड़ेगा, ठीक है, इसलिए मैंने दिया ये। तो चलते हैं विजुअल बेसिक फिर से। अब या तो वन बाय वन रन करो या तो एक साथ रन करो, तो हम अभी क्या करेंगे, वन बाय रन करते हैं, ठीक है। वन बाय वन रन करने से पहले हमें क्या लगाना चाहिए, ब्रेक पॉइंट लगाना चाहिए। ब्रेक पॉइंट इसलिए लगाना चाहिए, कभी कभी ये होता है वो लूप ओपन हो जाता है और रुक, रुकता नहीं जल्दी, ठीक है, इसलिए ब्रेक पॉइंट लगाना जरूरी होता है, ठीक है। M K D I R directory बना दी। अब क्या करा, अब ये कॉपी करेगा और यहाँ पे देखोगे दिस वर्कबुक डॉट का पाथ देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, क्रिएट, उसके बाद फोल्डर का नाम आ रहा है, उसके बाद जो वर्कशीट का नाम है और जो एक्सटेंशन है। अब क्या करेंगे, हम डायरेक्ट चला देंगे, ठीक है। यहाँ पे ब्रेक पॉइंट करते हैं और अब यहाँ पे देखो ये बार बार ओपन हो रहा है, क्लोज हो रहा है, तो इससे करने के लिए क्या करेंगे, application dot screen updating equal to false, ठीक है। सेम यहाँ पे भी हम अब चेक करते हैं, यहाँ पे हमारा बना Level Up Excel Skill, ये देखो ऑस्ट्रेलिया, ये देखो बिल्कुल एज इट इज बन गया। देखो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का, यहाँ पे शीट का नेम भी ऑस्ट्रेलिया और इसका भी नेम ऑस्ट्रेलिया। तो आप कितनी भी शीट हो आराम से इजीली क्रिएट कर सकते हो। तो अब मैं क्या करूँगा, डिलीट कर दूंगा, ठीक है, कुछ नहीं करना, डिलीट कर दिया मैंने, डिलीट कर दिया। अब मैं फिर से रन करने की कोशिश करूंगा, रन हो जाएगा फिर से। अब देखो यहाँ पे कुछ आ नहीं रहा, अपने आप बैकएंड के अंदर हो रहा है, क्यों? क्योंकि जो पॉपअप था ना स्क्रीन अपडेटिंग वो शो ही नहीं हो रहा। यहाँ पे मैंने बना दिया, हो गया ये, ठीक है। अब यहाँ पे भी आ गया होगा चार फाइलें। कल के दिन फाइल बढ़ेगी तो इसमें भी ऑलरेडी अपडेट हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हो कि मैं क्या कर रहा हूँ, बार बार मैनुअल जाकर के डिलीट कर रहा हूँ। तो आप इसको भी डायनेमिक बना सकते हो कि आपको फोल्डर क्रिएट करने से पहले वो चेक करे कि फोल्डर एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, या आप चाहते हैं डायरेक्टली डिलीट करना इस नेम से फोल्डर, तो आप क्या कर सकते हो, यूज क्या करोगे, रिमूव डायरेक्टरी होती है आर एम डी आई आर, ठीक है। आर एम डी आई आर जैसे करेंगे, यहाँ पे पाथ नेम पूछ रहा है, उसके बाद करोगे किल, किल इसमें भी पाथ नेम पूछ रहा है। आर एम रिमूव डायरेक्टरी का मतलब ये होता है वो क्या करे, सिर्फ फोल्डर डिलीट करेगा। और फोल्डर से पहले क्या करना पड़ेगा, हम उस फोल्डर के अंदर जो भी फाइलें हैं, यानी कि जो भी फाइल है वो डिलीट करने करना पड़ेगा, उसके बाद रिमूव डायरेक्टरी चलानी पड़ेगी, ठीक है।
तो आज हमने सीखा कि how to create file from sheets, ठीक है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, हम एक पर्टिकुलर रेंज से हम डेटा पिक कराएँगे, यानी कि पर्टिकुलर रेंज से हम डेटा पिक करा करके उसका एक फाइल क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। Thank you so much for watching this video. For more video please subscribe my channel and love and support.